नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Welcome back to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों। एक बड़ी खबर, एक बड़ी अपडेट आ रही है शिक्षा विभाग की तरफ से, जो कल पेपर में दिया गया था कि शायद शपथ पत्र लेकर आपको नियुक्ति पत्र यानी कि जो ज्वाइनिंग लेटर होता है वो दिया जाएगा, जो कि 25 फरवरी को देना है शिक्षा विभाग को। और ये खबर सुनते ही सारे अभ्यर्थियों में थोड़ी सी परेशानी हो गई है। बहुत सारे लोग कॉल कमेंट कर रहे हैं, मैसेज कर रहे हैं कि सर शपथ पत्र कैसे बनता है, किस तरह का होगा शपथ पत्र। तो देखिए, हम एक अपडेट आपको देते हैं, एक बात बता देते हैं कि जब तक शिक्षा विभाग की तरफ से कोई ऑफिशियल लेटर नहीं आता है, किसी चीज़ पे आप विश्वास नहीं कीजिए, बिलीव नहीं कीजिए। सरकार क्या लेगी, कौन सा डॉक्यूमेंट लेगी, किस तरह का शपथ पत्र लेगा, उसका अगर वो शपथ पत्र लेता है तो उसका वो फॉर्मेट जारी करेगा। एक परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, आप पहले से बना के नहीं रखिए। विभाग आपको बताएगा किस तरह का घोषणा पत्र हम लेंगे। घोषणा पत्र दो तीन तरह का बनता है, एक कोर्ट से बनता है, एक, एक नॉर्मली जो होता है, जैसे आपने काउंसलिंग करवाया होगा और काउंसलिंग कराने के बाद जो प्राप्ति रसीद दिया होगा वो भी एक तरह से वो भी शपथ पत्र ही होता है। देखिए, मेरे पास दो तरह का शपथ पत्र यहाँ पे है, एक ये है नॉर्मली है और एक कोर्ट का बना हुआ, देख सकते हो बाकायदा कोर्ट का वकील से पूरा ये देखिए डिटेल में बना हुआ। तो इस पर भी हम विस्तार से आपको बताएंगे, तो इसलिए परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, थोड़ा सा वेट कर लीजिए। आपको तो 25 फरवरी को नियुक्ति पत्र मिलना, उससे पहले जो अभ्यर्थी हैं माध्यमिक और उच्च माध्यमिक, उनको 17-18 को ही नियुक्ति पत्र मिलेगा। तो सारी प्रक्रिया उनको देख लीजिएगा कि उनको किस तरह का नियुक्ति पत्र दिया जा रहा है, कैसे दिया जा रहा है, क्या उनसे लिया जा रहा है, सारी परेशानी आपकी दूर हो जाएगी। तो थोड़ा सा हड़बड़ाने की आवश्यकता नहीं है, आराम से रहिए, सारा चीज़ आपको विभाग ही बताएगा और विभाग के माध्यम से सारा चीज़ हम लोग बताएंगे। तो पहले ये फॉर्मेट देख लीजिए जो नॉर्मली है, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे है self attested passport size photo इसमें अटैच करने के लिए कहा जा रहा है, जो कि आप अटैच कर सकते हैं। घोषणा पत्र जिला परिषद दरभंगा का बना हुआ है, तो इसलिए जिला दरभंगा लिखा हुआ। अगर किसी का होगा तो यहाँ पे किसी और चीज़ का लिखा होगा, जिला बाई जिला करके। मैं अपना नाम यहाँ पे लिख सकते हैं, मैं पिता का नाम, जन्म तिथि, अपना जो पता होता है वो लिख सकते हैं। नियोजन का विषय क्या है वो लिख सकते हैं, प्राप्ति रसीद संख्या क्या है वो यहाँ पे लिख सकते हैं, मेधा सूची क्रमांक संख्या आपका क्या है वो लिख सकते हैं, कोटि आपका क्या लिखे है वो लिख सकते हैं। इतना करने के बाद देखा जा रहा है कि घोषणा करता या करती हूँ कि मैं किसी अन्य नियोजन इकाई में पूर्व से नियोजित नहीं हूँ, साथ ही मेरा शैक्षणिक या प्रशैक्षणिक एवं शिक्षक पात्रता का प्रमाण पत्र सही है।
मेरे द्वारा गलत सूचना देने पर नियोजन इकाई द्वारा मेरे विरुद्ध आवश्यक अनुशासनिक एवं कानूनी कार्रवाई की जाएगी। हस्ताक्षर, नाम, पिता का नाम, पूरा पता यहाँ पे आपका जारी हो जाएगा। तो ये एक नॉर्मल हुआ, ये नॉर्मल तरह का, लेकिन एक कोर्ट से बनता है, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं पूरी तरह से कोर्ट का बना हुआ है। यहाँ पे बहुत सारा स्टाम्प पेपर भी लगा हुआ, बहुत सारा मोहर सिग्नेचर जारी किया हुआ है। तो इसको भी विस्तार से आपको हम बता देते हैं। तो जो लोग अभी तक चैनल पर नए जुड़े हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा, और जो लोग वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं, वीडियो को भी लाइक जरूर कर लीजिएगा, अन्यथा भावनाओं में भर जाएगा, लाइक करना भूल जाइएगा। देखिए यहाँ पे कहा जा रहा है नोटरी पदाधिकारी आरा भोजपुर के तरफ से ये बनाया गया है। यहाँ पे कहा जा रहा है कार्यपालक दंडाधिकारी जगदीशपुर आरा, यानी कि जहाँ से ये बना है वहाँ का देखिए नाम यहाँ पर दिया गया, यहाँ पे लिखा हुआ है शपथ पत्र। देखिए इसमें क्या कैसे आपको फॉर्मेट कराना है। अब ये तो पुराना वाला है, नया वाला किस तरह का होगा वो भी देखना होगा, सरकार कौन सा आपसे मांग सकता है, इसलिए अभी आप कुछ नहीं बनाइए, कुछ नहीं अभी परेशानी हुई है, बस लेटर आने दीजिए। शपथ पत्र, मैं सत्येंद्र कुमार, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है, मैं सत्येंद्र कुमार पिता राजेंद्र प्रसाद सिंह, यानी कि जो कैंडिडेट हैं वो लिखे हैं, अपना पिता का नाम लिखे, यानी कि मैं सत्येंद्र कुमार पिता राजेंद्र प्रसाद सिंह, जन्म तिथि आठ पाँच उन्नीस सौ इक्यानवे, पता ग्राम देवघर, दीनदयाल सिंह के टोला, थाना पोस्ट जगदीशपुर, जिला भोजपुर। इतना हर एक कैंडिडेट को लिखना होता है। अगर आप कोर्ट से बनाइएगा तो वो अपना डिटेल यहाँ पे दिए हैं, अगर आप बनाने जाइएगा तो आपको इस तरह का देना होगा। पिन कोड भी आपको अपने एरिया का ही देना होगा, अस्सी इक्यावन अंठावन, यानी कि जहाँ के आप निवासी वहाँ का, यानी कि जहाँ सिलेक्शन हुआ वहाँ नहीं, जहाँ का आप निवासी वहाँ का। राज्य बिहार, हसब जल हल्फन बयान करता हूँ कि इतना फॉर्मेट सबको देना होगा जितना ये दिया हुआ है। यह कि मैं उपयुक्त पते का अस्थायी निवासी हूँ, जहाँ पे ये है उस कैंडिडेट को यहाँ पे क्लियर किया गया है कि जो पता हमने ऊपर लिखा है उस पते का मैं अस्थायी निवासी हूँ। यह कि बी टी ई टी क्रम संख्या two two zero eight nine nine तथा रोल नंबर seven three zero five one seven five one nine seven है, यानी कि बिहार टी टी जो क्रमांक संख्या है उनका बारे में यहाँ पे ये जिक्र किया है और उनका रोल नंबर भी इतना दर्शाया गया है। यह कि मैं एक प्रशिक्षित अभ्यर्थी हूँ, यानी कि ये पूरी तरह से प्रशिक्षित है। चौथे नंबर पे इंक्लूड किया गया है यह कि मेरी नियुक्ति शिक्षक के पद पर पूर्व से कहीं नहीं हुआ है, यानी कि जो आप लिखिएगा तो वहाँ पे ये लिखिएगा कि मेरी नियुक्ति कहीं भी नहीं है, किसी भी नियुक्त शिक्षक पे नहीं है, नहीं अगर प्राइवेट है तो ठीक है, सरकारी नहीं होना चाहिए। अगर आप सरकारी हैं तो आपको यहाँ पे दर्शाना होगा, अगर नहीं है तो फिर यहाँ पे ठीक है कि मेरी नियुक्ति कहीं नहीं है, ये मेरा पहला नियुक्ति है, ये आपको दर्शाना होगा। पाँचवें पे है यह कि shikshak niyojan आवेदन पत्र के साथ मेरे द्वारा जमा किए गए सभी शैक्षणिक प्रमाण पत्र के साथ अन्य प्रमाण पत्र पूर्णतः सही व सत्य है। जो आपने डॉक्यूमेंट शिक्षा विभाग को दिया है काउंसलिंग के वक्त, नियोजन के वक्त, वो प्रमाण पत्र आपको बिल्कुल तरह बिल्कुल सही है, ये आपको वहाँ पे दर्शाना होगा। यह कि मेरे द्वारा जमा किया गया कोई शैक्षणिक या अन्य प्रमाण पत्र जांच के क्रम में गलत पाए जाने पर इसकी सारी जिम्मेवारी मेरी होगी। यानी कि यही पॉइंट यहाँ पे आपको दर्शाना है कि कुछ भी अगर डॉक्यूमेंट डालते हैं उसमें कुछ भी गलती निकलता है तो कल होके उसकी सारी जिम्मेवारी मेरी होगी। कल होकर अगर कोर्ट करते हैं तो वो कोर्ट में आपको हार होगा, क्योंकि आपने शपथ पत्र पहले ही सरकार को दिया है। फिर यहाँ कि मेरे द्वारा जमा किया गया कोई भी शैक्षणिक या अन्य प्रमाण पत्र जांच के क्रम में गलत पाए जाने पर मेरी उम्मीदवारी या नियुक्ति बगैर किसी कारण परीक्षा के समाप्त कर दी जा सकती है। यानी कि आपका जो नियोजन काउंसलिंग होगा, ज्वाइनिंग होगा, वो किसी कारण भी समाप्त हो सकता है अगर आप कुछ गलत पाए जा सकते हैं, क्योंकि आपने शपथ पत्र पर पहले ही ये क्लियर कर दिया है। यहाँ के पूर्व में किसी भी पंचायत व प्रखंड की नियोजन इकाई में मेरा नियोजन नहीं हुआ है। उपरोक्त शपथ पत्र का कुल पारा एक व आठ मेरी जानकारी में सही व सत्य है, जिसे मैंने पढ़ व पढ़वा कर एवं सही पाकर अपना हस्ताक्षर बना दिया कि वक्त पर काम आवे, प्रमाण रहे, वो प्रमाण रहे। यहाँ पे देख लीजिए कैंडिडेट का सिग्नेचर है, शपथ पत्र है, यहाँ पे रोल नंबर इंडिकेट किया गया है, सेल्फ अटेस्टेड है। मैं प्रमा-, प्रमाणित करता हूँ कि शपथ पत्र मेरे समक्ष अपना हस्ताक्षर बनाया। अधिवक्ता जो वकील है उनका, उनके द्वारा ये क्लियर किया गया है। तो इस तरह से शपथ पत्र बनाया जाता है कोर्ट के द्वारा। तो हम अभी यही सलाह देंगे कि आपको ये बनाने की आवश्यकता नहीं है। विभाग के तरफ से इंफॉर्मेशन आएगा कि आपको कोर्ट से शपथ पत्र बनाना है तभी बनाइएगा। ऐसे वो फॉर्मेट एक जारी करेंगे। अगर वो शपथ पत्र पर लेते हैं तो मुझे नहीं लगता कि वो शपथ पत्र पर ही लेंगे, डायरेक्ट आपको ज्वाइनिंग लेटर या नियुक्ति पत्र जो होता है वो डायरेक्ट आपको देंगे। तो ये वीडियो आपको कैसी हेल्प रही, हेल्पफुल, ये आप हमें कमेंट करके बताइएगा। और ऐसे ही वीडियो न्यूज़ पाने के लिए हमारे चैनल पर बने रहें। फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।